हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम करेंगे D triple S B T G T natural science का जो एग्जाम हुआ है उसके बारे में बात की, पेपर किस तरीके का आया, कहां से क्वेश्चन पूछे गए, सब्जेक्ट कैसा आया था, वो सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ताकि आगे जिनका एग्जाम है उनको आइडिया हो सके कि पेपर कहां से आया था। ठीक है, चलिए वन बाय वन शुरू करते हैं। इससे पहले जो बच्चे D triple S B T G T की तैयारी कर रहे हैं और अपनी तैयारी को चेक करना चाहते हैं तो परीक्षा ऐप पर जो है हर एक सब्जेक्ट के लिए जो है मॉक टेस्ट अवेलेबल है। आप जिस भी सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए मॉक टेस्ट ले सकते हैं। इन मॉक टेस्ट को खरीदने के लिए आप हमारा टॉपर्स फिफ्टी कोड यूज कर सकते हैं, जिसपे आपको फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। ओके, तो जो चेक करना चाहिए अपनी तैयारी को कर सकते हैं। टाइम मैनेज करना सीखेंगे क्योंकि कंप्लीट दो सौ का जो आपको मॉक टेस्ट मिलेगा उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, और रैंक भी जो आपको साथ साथ दी जाएगी कि जितने बच्चों ने दिया होगा उसमें आपकी रैंक क्या है। ठीक, चलिए जी, अब बात करते हैं हम एग्जाम की। सबसे पहले हम paper pattern sorry paper one की बात करेंगे जिसमें पांच पैटर्न आते हैं। सबसे पहली जो बात कर रहे हैं हम रीजनिंग की। रीजनिंग कंपेयर करें हम जो इससे पहले जो शिफ्ट हो चुकी हैं, एक क्वेश्चन वही थे, ठीक है, थोड़े से टाइम कंज्यूमिंग थे बट इजी थी रीजनिंग। ऐसा कुछ नहीं था कि कुछ ज्यादा ही डिफिकल्ट पूछी गई हो, इजी थी। जैसे मैथ में ये था कि अगर हम मैथ से कंपेयर कर रहे थे तो उससे इजी रीजनिंग जो थी पूछी गई थी, ठीक है। बट हाँ, थोड़ा सा टाइम वो आपको ले सकती है, टाइम कंज्यूमिंग आप कह सकते हैं। यहाँ से जो जो क्वेश्चन पूछे गए, जैसे सिलोइज्म का के जो है तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे, ठीक। नंबर सीरीज का एक क्वेश्चन था, काउंटिंग का मतलब जो फिगर काउंट करते हैं हम, एक क्वेश्चन यहाँ से था। वेन डायग्राम के दो क्वेश्चन थे, वेन डायग्राम से भी दो क्वेश्चन थे। इसके अलावा इवन ओड स्टेटमेंट जिसमें वो अलग बताते हैं ना कि इसमें से अलग कौन सा है, आ, वो वाले दो क्वेश्चन थे। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए थे। बाकी फिर वही मिरर इमेज हो गया या फिर कोडिंग डिकोडिंग हो गया, फिर सेम टॉपिक वही सिटिंग अरेंजमेंट है, डायरेक्शन है, रिलेशन है, ब्लड रिलेशन है, तो वो सारे टॉपिक घुमा फिरा के वही बार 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 पूछे जा रहे हैं। सिर्फ प्रैक्टिस अगर आपकी है रीजनिंग में तो आप इजीली उसको कर सकते हैं, कुछ ऐसा नहीं है कि जो आप ना कर पाए, ठीक है। फिर बात आती है मैथ की। मैथ का ऐसा है, कुछ का कहना है कि इजी था मैथ, इजी था बट कैलकुलेटिव था, ठीक है, यानी कि आप कह सकते हैं ना टाइम कंज्यूमिंग ज्यादा था। और कुछ को हार्ड लगा, जिसको हार्ड लगा उसने दस से ग्यारह क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, इजी वाले को इजी लगा है। मैथ का ये है कि अगर आपको आता है तो आपके लिए इजी है, बट टाइम कंज्यूमिंग मैं तब भी कहूंगी कि टाइम कंज्यूमिंग है, और मैथ जिसको नहीं आता है उसके लिए हार्ड हो जाता है। सिंपल चीज इतनी है। टॉपिक वही पूछे गए हैं दोबारा से, S I C I, percentage, ratio, D I, इससे अलग कुछ नहीं जा रहा है। एस आई सी आई के मान लीजिए दो क्वेश्चन है, टाइम एंड वर्क के आगे दो क्वेश्चन, ट्रेन स्पीड डिस्टेंस का एक क्वेश्चन हो गया, डाटा इंटरप्रिटेशन है तीन क्वेश्चन या दो क्वेश्चन आपको यहां से मिलेंगे, डी आई के या तो टेबल या तो पाई चार्ट, ठीक है, यही पूछे जा रहे हैं, या बार ग्राफ हो सकता है, ठीक। इसके अलावा फिर रेशियो का आपको एक क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा, ओके, तो घुमा फिरा के वही टॉपिक है, कुछ नया नहीं है, सेम जो पहले पूछा गया है बिल्कुल वही पूछा जा रहा है मैथ में। तो प्रैक्टिस कीजिए, ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट दीजिए। इसके अलावा जो हमने करवा रखा है, जो भी टीजीटी एग्जाम हुए हैं उसमें जो जो अलग अलग पूछे गए हैं सारे सब्जेक्ट, वहां जाके आप देख सकते हैं कि रीजनिंग कैसे आई थी, मैथ कैसे आए हैं, ठीक है। वहां से आपको कंप्लीट आइडिया मिल जाएगा कि किस तरीके का पेपर आपको देखने को मिलेगा। ठीक, चलिए जी, ये रीजनिंग की बात हो गई, मैथ की बात हो गई। अब बात करते हैं हम इंग्लिश की। तो इंग्लिश में पैसेज आएगा फाइव मार्क्स का और बिल्कुल बच्चों वाला पैसेज आपको देखने को मिलेगा। आप इजीली जो है फाइव के फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। ठीक है, एंटोनिम सिनोनिम होंगे, वही टू टू मार्क्स के जो है आपको एंटोनिम्स और सिनोनिम्स मिलेंगे। मिसस्पेल्ड वर्ड ये टू मार्क्स का मिलेगा आपको। इडियम फ्रेज टू मार्क्स की ये मिलेगी। ठीक है, one word substitution one marks का। एरर, सेंटेंस में एरर फाइंड आउट करना, तो ये भी आपको टू मार्क्स का मिलेगा। और फिलअप्स ये भी टू मार्क्स का। और एक और बचता है पैराजम्बल सेंटेंस, यानी कि सेंटेंस को रीअरेंज करने से रिलेटेड, ये भी दो मार्क्स का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पांच दो सात, दो नौ, दो ग्यारह, बारह, दो चौदह, दो सोलह, दो अट्ठारह और एंटोनिम सिनोनिम में चार नंबर का हो जाएगा, बीस नंबर। सिर्फ ये टॉपिक पूछे जाएंगे। और जो सेंटेंस है, एरर फाइंडिंग है या फिलअप्स है, फिलअप्स में ज्यादातर आपको देखिए आर्टिकल दे सकते हैं, प्रीपोजिशन दे सकते हैं, इन्हीं से ज्यादातर पूछा जाएगा। एरर में अगर मैं बात करूं तो एरर जैसे पिछले एग्जाम में जो थी टेंस से रिलेटेड पूछी गई थी, या फिलिप्स भी अभी टेंस से रिलेटेड पूछ रहा है, तो वो आप जो है मतलब जो बेसिक बेसिक टॉपिक है वो करके जाइएगा। इजीली आप इंग्लिश में फोर्टीन टू फिफ्टीन क्वेश्चन जो है आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंटोनिम सिनोनिम भी जो है मान लीजिए मुश्किल नहीं पूछे जा रहे हैं, इजी ही है। मिसस्पेल्ड बहुत इजी आते हैं, मिसस्पेल्ड वर्ड जो आते हैं टू मार्क्स आप इजीली इनको ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं होगी। ठीक, चलिए हिंदी की बात करते हैं। हिंदी में भी वही पैसेज मिलेगा आपको, फिर से वही बच्चों वाला पैसेज है, बिल्कुल आप इजीली जो है पैसेज को कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो फाइव मार्क्स आपके फ्री के हैं। ठीक है, फाइव मार्क्स ये हो गए। इसके अलावा काल आपसे पूछेगा, वाक्य आपसे पूछेगा, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, इनमें से वाक्य बताइए कौन सा है। विराम चिन्ह से रिलेटेड आपको दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो विराम चिन्ह पढ़ के जाइएगा कि किसका किस चिन्ह का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, चाहे वो योजक चिन्ह है, लघु चिन्ह है, पूर्ण विराम है, सॉरी पूर्ण विराम है, अल्प विराम है या लघु विराम है, जिसका जहां यूज हो रहा है उसको पढ़ के जाइएगा। और सेंटेंस में बस ये बताना होता है कि कहां पर कौन सा आएगा। ठीक है, वही फिर आप सारे टॉपिक पढ़ के जाइएगा। संधि हो गई, समास हो गई, अलंकार हो गए, क्योंकि क्या कर रहा है किसी शिफ्ट में समास आ रहे हैं तो किसी में अलंकार आ रहे हैं। ठीक है, मुहावरे लोकोक्ति सभी में पूछे जाएगी, जो कॉमन है वो मैं बता रही हूँ आपको, मुहावरे और लोकोक्ति ये सब में आ रहा है। ठीक है, हिंदी इजी है, कर सकते हैं आप। Seventeen to eighteen marks easily जो है आप हिंदी में लेके आ सकते हैं। फिफ्टीन मार्क्स आप इंग्लिश में ला सकते हैं। फिफ्टीन टू सिक्सटीन क्वेश्चन आप इजीली रीजनिंग में अटेम्प्ट कर सकते हैं। मैथ में भी जिसको हार्ड लग रहा है वो भी टेन टू इलेवन क्वेश्चन करके आ रहा है, तो easily ten to eleven question हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, इंग्लिश में हो गया। ओके, बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की।
लास्ट जो हमारा बचा है वो है जनरल अवेयरनेस। इसमें वही दो से तीन क्वेश्चन आपको करंट से देखने को मिल रहे हैं। करंट अफेयर आ रही है और ये कब तक की आ रही है, जुलाई महीने तक की। और ज्यादा डीप जाने की जरूरत नहीं कि आप जनवरी फरवरी वापस से पढ़ो, क्योंकि वो जो पहले के एग्जाम हो चुके हैं ना पीजीटी के, उसमें आ चुकी है जनवरी फरवरी मार्च की। तो अभी जो लास्ट की जो बच रही है, ठीक है, जून हो गया, जुलाई हो गया, ये दो महीने इंपॉर्टेंट है आपके लिए, पढ़ के जाइएगा जून और जुलाई। यहाँ से ज्यादातर आपको क्वेश्चन जो है देखने को मिलेंगे। टोक्यो ओलंपिक है, उसको पढ़ के जाइएगा कि किस खेल में कौन सा पदक जीता गया, क्योंकि जो ऑनलाइन एग्जाम होते हैं उसमें जो करंट आती है वो लगभग एक या दो महीने पहले की ही आपको दी जाती है, ठीक। तो आगे जिनका अक्टूबर में जाके है वो अगस्त का भी पढ़ के जाइएगा, फिर अक्टूबर में जिसका एग्जाम है। चलिए, इसके अलावा करंट में एक और चीज याद रखिए, स्कीम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछे गए थे, दो क्वेश्चन स्कीम से रिलेटेड आए थे, ये चीज इसमें याद रखिए। ओके, एक एक क्वेश्चन था कि खुर्रम जो है ये कौन से मुगल शासक का बेटा था, ये पूछा गया था, कौन से मुगल शासक का बेटा था, एक क्वेश्चन ये था, मतलब हिस्ट्री से ये क्वेश्चन आप बोल सकते हैं। गढ़वाल हिल में कौन सा मंदिर है ये पूछा गया था, कामाख्या वगैरह जो थे ऑप्शन में थे, ठीक है। तो स्टैटिक जीके में ही आता है ये, जो भी मंदिर वगैरह आते हैं। आर्टिकल आया था, I think article forty four पूछा गया था, तो आर्टिकल रट के जाइएगा, हर एक में आर्टिकल देखने को मिल रहे हैं। तो स्टैटिक जीके से पांच से छह क्वेश्चन थे जो कि स्टैटिक जीके से पूछे गए थे, दो से तीन क्वेश्चन करंट से हो गए, फिर आर्टिकल वगैरह हो गए। नृत्य से भी जो है क्वेश्चन आया था, तो शास्त्रीय नृत्य, लोक नृत्य पढ़ के जाइएगा, क्योंकि देखिए शास्त्रीय नृत्य को नहीं पूछता है, कम पूछेगा, लोक नृत्य जो है वो ज्यादा पूछेगा, क्योंकि शास्त्रीय नृत्य आठ नृत्य है। एग्जामिनर को भी पता है कि बच्चों को शास्त्रीय नृत्य जरूर पता होगा, लेकिन प्रॉब्लम किसमें आती है, लोक नृत्य में आती है, या फिर जो अलग अलग राज्य में जो उत्सव मनाए जाते हैं, त्योहार मनाए जाते हैं, उनको पढ़कर जाइएगा, ठीक है। वहां से भी जो है क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। वो हर एक शिफ्ट में वो फिर चेंज करता रहता है, किसी में नृत्य दे देता है, किसी में त्योहार पूछ लिया, उत्सव पूछ लिया कि किस राज्य में मनाया जाता है, तो इस तरीके से वो करते हैं, ठीक है। तो पढ़ के जाइएगा सारे। तो ये थे क्वेश्चन जो कि जनरल अवेयरनेस में पूछे गए थे। चलिए अब आ जाते हैं, हम बात करते हैं सब्जेक्ट की, सेकंड पार्ट की। देखिए सब्जेक्ट में वही छह पोर्शन आते हैं, ठीक है। फोर्टी एट सॉरी एटी मार्क्स की वो हो जाती है आपका सब्जेक्ट, और ट्वेंटी में फिर पेडागोजी चली जाती है, एक में सब्जेक्ट पेडागोजी आती है। देखिए छह पार्ट है, फर्स्ट के जो फोर पार्ट होंगे उसमें आपका सब्जेक्ट मिलेगा, ट्वेंटी ट्वेंटी के चार पार्ट, और लास्ट के जो टेन टेन के है उसमें एक में सब्जेक्ट रिलेटेड पेडागोजी होगी और एक में जनरल जो साइकोलॉजी होती है वो क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। वो इजी मिलेंगे आपको, उसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बीस क्वेश्चन आप इजीली इसमें करके आइएगा, आप इजीली कर सकते हैं इसको, कुछ नया नहीं है, सिर्फ एक जनरल से क्वेश्चन पूछेगा आपके आपकी सेंस के अकॉर्डिंग, ठीक है, कि कोई सिचुएशन आपको देगा उसमें आप किस तरीके से रिएक्ट करेंगे, ठीक। तो सिर्फ ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, बाकी आप देख भी सकते हैं हमने प्रीवियस किया हुआ है, वहां पर किस तरीके की पेडागोजी जो थी पूछी गई थी वो हमने कवर की हुई है, ठीक है। चलिए जी, अब बात करते हैं इन अस्सी मार्क्स की कि इन अस्सी मार्क्स में क्या क्या पूछा गया। तो आप सभी को पता है, जैसे साइंस में तीन सब्जेक्ट मेनली कौन से बनते हैं, बायो, फिजिक्स और केमिस्ट्री। इसके अलावा एनवायरमेंट और ऐड कर लीजिए क्योंकि एनवायरमेंट से भी रिलेटेड क्वेश्चन थे। बायो जो थी ये कम पूछी गई है, फिजिक्स केमिस्ट्री ज्यादा आती, ज्यादा जो है पूछी गई है। तो ये आप मान सकते हैं ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट ये थी, फिजिक्स केमिस्ट्री ज्यादा थी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट, ठीक है। ये वाला रेशियो आप याद रखिए। बायो जो पूछी गई वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ लेवल की पूछी गई, फिजिक्स केमिस्ट्री नाइन्थ टेंथ, तो सिक्स टू टेंथ जो है आपको कि फिजिक्स केमिस्ट्री जरूर पढ़नी है। इनफैक्ट मैं कहूंगी कि फिजिक्स बायो और केमिस्ट्री तीनों ही सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़ के जाइएगा। जिनका नेक्स्ट डे एग्जाम है वो नाइन्थ टेंथ भी जरूर पढ़ के जाइएगा। अगर आपके पास टाइम नहीं है सिक्स सेवेंथ एट्थ करने का तो सिर्फ एट्थ कर लीजिए, फिर उसके बाद नाइन्थ और टेंथ। और जिनके पास अभी टाइम है, फीमेल का जैसे अभी बाद में है, I think अठारह या उन्नीस को जब भी पेपर है, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, सिक्स टू ट्वेल्थ कंप्लीट करके जाइएगा, ठीक है। बट जिनका नेक्स्ट डे एग्जाम है वो सिर्फ तीन कर सकते हैं, एट नाइन टेंथ। तीनों मैंने आपको जो है एन सी ई आर टी के कंप्लीट करवा रखा है, कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो भी हमने किए हुए हैं, तो वहां से आप कर सकते हैं। ओके, एन सी ई आर टी की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, वहां पे आप जाके देखिए, हमने पूरा कंप्लीट किया हुआ है। एन सी ई आर टी का हर एक चैप्टर को हमने अलग अलग करवाया हुआ है ताकि बच्चों को थोड़ा सा आसानी हो सके, समझने में आसानी हो सके, ठीक है। तो वो उस तरीके से कराए हुए हैं। तो ये मैंने आपको बता दिए हैं। साइंस अगर ओवरऑल की बात करें तो ईजी थी, लेकिन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन ज्यादा थे। स्टेटमेंट वाला मतलब ऑप्शन आपको दो दे दिए, फिर उनमें से ट्रू और फॉल्स बताने थे कि दोनों सही है, एक सही है, तो उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन जरूर आपको हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपको एक ऑप्शन पता है और दूसरा नहीं पता है, तो फिर वहां पर आप क्या करेंगे, सिर्फ एक को सही नहीं लगा सकते क्योंकि हो सकता है वहां पर दूसरा पॉइंट भी सही दिया गया हो। तो यहाँ पे इन इन क्वेश्चंस में स्टेटमेंट में ये थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। अदरवाइज पेपर इजी ही बताया है बच्चों ने कि पेपर का जो लेवल था वो इजी था, और अस्सी परसेंट जो क्वेश्चन थे वो सिक्स टू टेंथ क्लास से आए थे, बाकी के इलेवेंथ और ट्वेल्थ, और थोड़े बहुत एक दो चार क्वेश्चन ग्रेजुएशन लेवल के बायो से पूछे गए थे, उसके अलावा कुछ नहीं, ठीक है। तो याद रखिए बायो कम थी, फिजिक्स केमिस्ट्री ज्यादा थी, और बिल्कुल बेसिक जो थी फिजिक्स केमिस्ट्री पूछी गई थी। तो nine tenth six to ten six to tenth अगर आप पढ़ेंगे तो सारा बेसिक आपका कवर हो जाएगा फिजिक्स केमिस्ट्री में, ठीक है। न्यूमेरिकल जो थे वो दो तीन थे, न्यूमेरिकल दो से तीन थे, लेकिन वो भी कैसे थे, बिल्कुल नॉर्मल न्यूमेरिकल थे इलेवन ट्वेल्थ से। एनवायरमेंट के भी जो थे चार से पांच क्वेश्चन जो थे एनवायरमेंट से रिलेटेड थे, ये चीज इसमें याद रखिए। अब बात आती है क्वेश्चंस पे, तो क्वेश्चन पे चलते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए थे वो देख लेते हैं एक बार। देखिए टॉपिक्स बता देती हूँ, कोई क्वेश्चन होगा वो मैं आपको बता देती हूँ। देखिए सबसे पहले ऑप्टिक्स से क्वेश्चन आया था, ठीक है। मोशन एंड काइनेमेटिक्स से पांच से छह क्वेश्चन थे, पांच से छह क्वेश्चन जो थे मोशन और काइनेमेटिक्स से थे। एनवायरमेंट से रिलेटेड था, एक एनवायरमेंट डे ही पूछा गया था, ठीक। इसके अलावा गंगा एक्शन प्लान पूछा गया था, Ganga action plan, okay. Projectile motion से रिलेटेड था एक क्वेश्चन, ठीक है, हाईली कंडक्टिव एलिमेंट पूछा गया था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछे गए थे। आगे देखिए, इसके अलावा क्वेश्चन आया था curvature, centre of curvature of concave mirror lie, centre of curvature of concave mirror lie, image formation से था और प्लेन मिरर इमेज का नेचर पूछा गया था। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चंस है और आगे मैं बता देती हूँ और भी। ठीक है, इसके अलावा प्लांट किंगडम से आया था क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जो था प्लांट किंगडम से था। इसके अलावा एक से दो जो थी डिजीज पूछी गई। नर्व सिस्टम से एक क्वेश्चन था, मिरर से रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन हो गए, और ऑक्सीडेशन रिडक्शन और केमिकल फॉर्मूला थे केमिस्ट्री में। ओके, इसके अलावा जो थे बेरी बेरी डेफिशिएंसी पूछी गई थी। ठीक है, और रेडियस ऑफ एटम से था, A L C plus N A करके था कि which gas is released, यहाँ मतलब कौन सी गैस जो है यहाँ से रिलीज होगी। तो कुछ इस तरीके के क्वेश्चन थे जो कि एग्जाम में पूछे गए थे। ओके, ठीक है, तो ये था कंप्लीट रिव्यू। तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो ज्यादातर पूछा गया था वो नाइन टेंथ से पूछा गया था, इलेवन ट्वेल्थ से भी क्वेश्चन आए थे। तो जिसने नहीं पढ़ा है इलेवन ट्वेल्थ का, क्योंकि ज्यादातर बच्चों ने जो है टेंथ तक ही पढ़ा है, नाइन्थ और टेंथ का स्पेशली बच्चों ने पढ़कर गए हैं। ठीक है, तो जिसके पास टाइम है अगर वो कर सकते हैं इसको यूज, क्योंकि बायो जो थी वो इलेवन ट्वेल्थ से पूछी गई थी। तो आप जो है सिक्स टू ट्वेल्थ पढ़ के जाइए, N C E R T N C E R T complete करके जाइएगा। नाइन टेंथ तक यानी कि सिक्स टू टेंथ करा रखी है मैंने, आपको चैनल पे मिल जाएगी। इलेवेंथ ट्वेल्थ आपके पास जो भी सोर्सेज है आप वहां से जो है इनकी क्लासेस देख सकते हैं। कंप्लीट क्लासेस जहां पे आपको मिल जाए ना वहां से आप इनको देख लीजिएगा। बाकी सिक्स टू टेंथ जो है हमने कंप्लीट करा रखा है, वहां से आप देख सकते हैं। ठीक, और एन सी ई आर टी ही करके जाइएगा, कुछ और मत पढ़ने लग जाना। या फिर अगर आप आ, की तैयारी अच्छी है, टेंथ तक आपने अच्छा अच्छे तरीके से किया हुआ है तो उसी को आप रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि जो क्वेश्चन आपको डिफिकल्ट लगेंगे वो और बच्चों को भी डिफिकल्ट लगेंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके लिए ही वो डिफिकल्ट होंगे। तो जो आपको आता है अच्छे से उसको और अच्छा कीजिए, ताकि जो जिसमें से आ रहा है वो क्वेश्चन आपके गलत ना हो। ठीक है, तो ये था complete review. Thank you so much.